अमेरिका चीन के गले में डालेगा पट्टा, भारत चीन को लगाएगा घुटनों पर, भारत बनेगा चीन की तबाही का काल। एक खबर निकल कर आ रही है अमेरिका की तरफ से, जिसमें हमें पता चल रहा है कि अमेरिका चीन के लिए एक एक्शन ले रहा है, जिसका सबसे अधिक फायदा भारत को देखने को मिल रहा है। आपको हम बता दें, अमेरिका ने अब तक चीन के ऊपर कड़ी हर कार्रवाई में सबसे कड़ी कार्रवाई यही वाली करी है, लेकिन अमेरिका की इस कार्रवाई से जितना ज़्यादा नुकसान चीन को हो रहा है, उतना ही अधिक फायदा भारत को भी पहुंच रहा है। अमेरिका ने चीन के लिए कभी भी इससे पहले इतना बड़ा फैसला नहीं लिया है। अमेरिका ने चीन के ऊपर काफ़ी बड़ा प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि इससे पहले हमें ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिला था कि अमेरिका चीन के ऊपर इतना बड़ा प्रतिबंध लगा सकता है। किसी ने सोचा भी नहीं था, लेकिन यहाँ पर अमेरिका ने एक ऐसा कदम उठा लिया है जिससे चीन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया है। अमेरिका के उठाए इस कदम से सबसे ज़्यादा फायदा भारत को होगा। इसमें भारत को एक ऐसा अवसर मिल गया है जिसके वजह से भारत बहुत फायदा उठा सकता है। यहाँ पर बहुत लोगों को लग रहा था कि अमेरिका चीन के ऊपर कभी भी इतना बड़ा एक्शन नहीं लेगा, लेकिन यहाँ पर अमेरिका ने वह करके दिखा दिया है। यहाँ पर लोगों को पता था जो बाइडन के ऊपर काफ़ी अधिक दबाव है और यहाँ पर जो बाइडन जो भी चाहते हैं वह चीन के प्रति नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको अपनी मनमर्जी करने के अलावा जनता का भी ख्याल रखना पड़ता है। चीन का जिंगजियांग आप सभी को पता होगा कि इसके बारे में पूरी दुनिया को पता है कि यहाँ पर चीन किस तरीके की क्रूरता दिखाता है। आपको हम बता दें, अमेरिका में जब डोनाल्ड ट्रंप की सरकार थी तब भी इस मुद्दे पर आवाज़ उठाई गई थी और अब अमेरिका में जो बाइडेन की सरकार है तब भी इस मुद्दे पर आवाज़ उठाई गई है। अमेरिका ने भी यहाँ पर वही नीति अपनाई जो अमेरिका ने सोवियत संघ के लिए अपनाई थी, जिसमें हमने देखा कि कैसे अमेरिका ने सोवियत संघ की कमज़ोर नसों को पकड़कर मरोड़ना शुरू कर दिया था। ठीक उसी तरीके से अब अमेरिका यहाँ पर भी करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अमेरिका ने पकड़ा है चीन के जिनजियांग शहर को, क्योंकि चीन की कमजोर कड़ी है जिनजियांग। इसे लेकर चीन बदनाम भी हो चुका है। दुनिया भर में कई तरीके के सबूत भी निकल कर आए हैं कि यहाँ पर किस तरीके से चीन लोगों के साथ क्रूरता दिखाता है। आपको हम बता दें, कुछ समय पहले अमेरिका में एक प्रस्ताव आया था और इस पर कानून भी बना था, जिसमें कहा गया था जिनजियांग के लोगों पर चीन जिस तरीके से अत्याचार करता है उसको लेकर यहाँ पर प्रतिबंध लगाया गया था। लेकिन बहुत लोगों को यहाँ पर लग रहा था कि इस प्रस्ताव पर जो बाइडेन साइन नहीं करेंगे। दोनों ही सदनों में इसको दोनों का ही समर्थन मिला, लेकिन यहाँ पर जिनपिंग और जो बाइडेन के बीच बात होने वाली, उसके बाद ही कुछ कह पाना सही था कि इसको लेकर अमेरिका क्या फैसला लेने वाला है। और अब जो बाइडेन ने इस कानून पर अपनी मुहर लगा दी है। अब बहुत लोगों के मन में यहाँ पर सवाल चल रहा होगा कि आखिर यह कानून क्या है और इसमें क्या लिखा है। तो हम आपको बताते चलें, कि इस कानून में क्या क्या लिखा है। सबसे पहले तो इसमें कहा गया है कि चीन जो अत्याचार करता है जिनजियांग में, उसको चीन को बंद कर देना चाहिए। और यहाँ पर कानून में लिखा है कि जिनजियांग में जो भी चीज़ें बनती हैं, खास करके कपास, उसे अब अमेरिका नहीं खरीदेगा। यहाँ पर कपास की मजदूरी चीन लोगों से करवाता है और जबरन उनसे चीन यह काम लगातार करवाता हुआ चला आ रहा है और चीन उनको इस काम के लिए पैसा भी नहीं देता है। यहाँ पर अमेरिका ने कह दिया है कि वह चीन की इस हरकत को बढ़ावा नहीं देगा और चीन से इस जगह का कोई भी सामान नहीं खरीदेगा। आपको हम बता दें, जैसे ही अमेरिका ने चीन के ऊपर यह प्रतिबंध लगाया, उसके बाद चीनी विदेश मंत्रालय बिलबिला उठा और अमेरिका के इस कदम की निंदा करने लगा। चीन इसे अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन बताने लगा और इसको लेकर चीन वैसा ही बौखलाया हुआ था। यहाँ पर चीन ने कह दिया है कि अमेरिका दूसरों के मामले में अपना ज़्यादा दखल अंदाजी करता रहता है। यहाँ पर चीन ने साफ-साफ कह दिया है कि हम अपने हित को देखेंगे, हम अमेरिका के साथ नहीं जाएंगे। यहाँ पर अमेरिका जिनजियांग के मुद्दे को हवा दे रहा है और इसमें फ़ायदा भारत के लिए है। आपको हम बता दें, इसमें भारत को ऐसे फ़ायदा होगा। अमेरिका यहाँ पर कह चुका है कि चीन से अमेरिका कपास नहीं खरीदेगा। और आपको हम बता दें कि भारत भी कपास की काफ़ी अच्छी खेती करता है, इसीलिए अमेरिका यहाँ पर अब भारत से कपास खरीदने वाला है। यहाँ पर भारत को अमेरिका के उठाए इस कदम से बहुत अधिक फायदा होने वाला है। जिनजियांग का मामला उठाकर अमेरिका चीन को सोवियत संघ वाली स्थिति में लाना चाहता है। इस समय भारत और भारत के आसपास वाले क्षेत्र में अमेरिका की बहुत पैनी नजर है। हिंद महासागर का इलाका हो या फिर अरब महासागर का इलाका हो, यहाँ पर चौकन्ना हो गया है अमेरिका। इसके पीछे भी कई, कई वजह है, जिसमें से पहली वजह यह है कि भारत भी इस क्षेत्र को लेकर काफी ज्यादा संवेदनशील है। जी हाँ, आपको बता दें, अरब सागर पर लगातार चीन घुसपैठ करता रहता है, चाहे वह अपनी नेवी से हो या फिर ड्रोन के माध्यम से। इन जगहों पर नजर बनाने की पूरी कोशिश में चीन लगा हुआ है। यहाँ पर अमेरिका को एक जहाज दिखाई देता है जिस पर किसी भी देश का झंडा नहीं लगा होता है। यहाँ पर अमेरिका की नौसेना वहां पर पहुंचती है और पूछती है कि तुम कौन से देश से हो और कहाँ जा रहे हो, जिसके बाद यहाँ पर अमेरिका को सही से जवाब नहीं मिलता है। तो यहाँ पर अमेरिकी नौसेना उस जहाज का कागजात और लाइसेंस देखने लगती है, जिसके बाद अमेरिकी नौसेना को यहाँ पर पता चलता है कि इस जहाज का तो लाइसेंस ही नहीं है। उसके बाद अमेरिकी नौसेना इस जहाज की पूरी तलाशी लेने लगती है। आपको हम बता दें, वैसे तो इस जहाज का इस्तेमाल मछली पकड़ने के लिए किया जा रहा था, लेकिन जब अमेरिकी वायुसेना इस जहाज की तलाशी लेती है तो उनको कुछ अलग ही चीज उसके अंदर प्राप्त होती है, जिसको देखने के बाद अमेरिकी नौसेना खुद दंग रह जाती है, जिसके अंदर मौजूद थी 1400 ए के फोर्टी सेवन राइफल, दो लाख हजार राउंड के गोला बारूद। जी हाँ, आपको बता दें, इस मछली पकड़ने वाले जहाज के अंदर पूरा तबाही मचाने का एक जखीरा छुपाया गया था। और उससे बड़ी बात तो यह है कि बिना किसी रजिस्ट्रेशन के यह समुद्र में घूम भी रही थी। अमेरिका को जैसे ही हथियारों का खजाना मिला, उसके बाद अमेरिका ने पूछताछ करना शुरू कर दिया था। अमेरिकी एजेंसियों के मुताबिक इसे ईरान ने भेजा, लेकिन इस बात की अभी पुष्टि नहीं हुई है क्योंकि ईरान की तरफ से कोई भी बयान इस पर नहीं दिया गया है। इसे देखने से ऐसा लग रहा था कि इसे वैसी जगह भेजा जा रहा है जहां आसपास में कोई जंग का माहौल हो, जहां पर यह बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और लोगों का अनुमान ये भी है कि यह हो सकता है कि यमन के लिए निकला हो। यहाँ पर अमेरिकी सेना को यह लगा कि इन्हें खुले में छोड़ देना बहुत बड़ा खतरा होगा, पानी के अंदर डुबा देना ही बेहतर समझा, इसीलिए यहाँ पर अमेरिकी सेना ने इसे पानी के अंदर डुबा दिया। यहाँ पर हम आपको बता दें कि अमेरिकी नेवी के अनुसार उत्तरी अरब सागर के अंतर्राष्ट्रीय समुद्री कानून के अनुसार हर जहाज को निकलने से पहले अपना झंडा लगाना अनिवार्य होता है। मछली पकड़ने वाले इस जहाज के ऊपर इस तरीके का कोई भी झंडा नहीं लगाया गया था और तलाशी में इसके अंदर कई सारे हथियार भी पाए गए हैं। और मछली पकड़ने वाले इस जहाज के अंदर पांच चालकों को पकड़ा गया है और यह पांचों को देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि यह पांचों यमन के नागरिक हैं। इस विषय में आपको क्या लगता है, क्या अमेरिका ने कपास वाली जो डील चीन से तोड़ दी है उसका फायदा भारत को मिलेगा या नहीं मिलेगा? आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं।